हेलो दोस्तों, आज मैं रिव्यू कर रहा हूँ कुम्बा भाग रिजॉर्ट को जो कि कुम्बलगड में इस्तित है इस रिजॉर्ट को रिव्यू करने के दोरान मैंने बहुत सारी बाते बताई हैं जो कि मेरे परसनल एक्सपिरियंस के बेस्ट पर हैं इस वीडियो के आखिर मैं मैं इस रिजॉर्ट की बारे में कुछ जरूरीज बाते बताऊंगा इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि यह वीडियो पूरा देखें थेंक्यो है हमारे रिजॉर्ट कुम्बा भाग आये देखते हैं प्राव टूरेखते लूरा देखते हैं झाल झाल जी हम आगे हैं हमारे रिजॉट कुमभाग सबसे उपर और सबसे लास्ट में पढ़ने वाला रिजॉट है इस रिजॉट में आने से पहले सारे रिजॉट्स जो कि हमने इंटरनेट पे देखे थे यहां पर बुक करने से पहले वो सभी आये और मुझे खुशी है कि मैंने यह यहां पर कराया क्योंकि यह उन सब रिजॉट्स में से बहुत बैटर बहुत बैस्ट है सबसे उपर सबसे हाइप पर है और सबसी यूनिक है देखिया आप नजारा इस समय बज़ रहे हैं 10.30 और टोटल किलोमेटर हैं 350 साड़े पांच घंटे में हम जैपूर से यहां पहुचे हैं तो दोस्तों भी अपने कुमल बाग के रूम में अपने रूम में चेकिन किया है और इस समय बज़ रहे हैं 11 o'clock no sorry it's 11.30 तो आपको मैं दिखाता हूं कुमारा रूम इस रूम व्यू इस रूम व्यू इस रूम व्यू इस रूम व्यू और आप तो अगर दिख रहा होगा अभी बहुत ज़्यादा कोहरा है तो आप देखने ही पा रहे होंगे लेकिन अगर आप देख पाएं तो सामने ही सामने पहाडों पर कुम्बल गड़ मौजूद है कुम्बल गड़ का किला जो है जो कि हम यहां पर देखने आएं वह इस विजिट लोकीशन है और आपको इस लोकीशन पर आना चाहिए और इस लोकीशन पर आगर आएं और अगर इस होटल में या इस रिजॉट में नहीं रुकते तो आप बहुत कुछ मिस्ट करेंगे बहुत अच्छी लोकेशन सबसे उपर और सबसे लास्ट में आने के बाद क जिसने भी बड़े बड़े है रामाडा भी बहुत पहले चूट गया यह सबसे उपर सबसे उची हाइड पर और सबसे बैस्ट रिजॉट्ट इस नाइस रूम लेट में शो यह बात्रूम्स इस बात्रूम् इस बात्रूम्स इस में ने वान आगी बात्रूम्स इस बांग सब्सेओं से ने अवेड्री कॉंपल बाग बालने यह वी बड़े है देखी आइग बहुत अच्छा है धिया जहाइग है और धुन पहले जाणि एड़े कपा बेड़ी में में पात्रूम्स इथा फ्टीम्स इ और हमारा रिजॉर्ट से ज्यादा उचाई वे इस्तित है बहुत ही अच्छा सुन्दर साफ सुत्रा रिजॉर्ट है को फॉर दिस किसी भी तरह की बीर बार नहीं है रिजॉर्ट के बाहर भी रिजॉर्ट के अंदर भी हमार रूम रिजॉर्ट में सेकंड प्लोर पर है लिफ्ट नहीं है किसी भी पुलर की अपर स्टेसी यूज़ करनी होगी अब मैं जा रहा हूं स्विंग पुल में बच्चों के साथ थोड़ा स्विंग करेंगे एंज्य करेंगे देखे बीटिफुल लॉड़ी झाल स्विंग झाल सेकि अटूर्ड प्वलब झाल स्विंग झाल स्विंग झाल स्विंग झाल झाल कि यह देखे गर आप देख पाएं तो कुंबर्गर फूर्ट यहां से करीब करीब साथ किलमेटर की दूरी पर है इस रिजॉर्ट में कुछ स्टिर्ष चड़ने के बाद एक हिल व्यू है जहां से आप हिल्स को देख सकते हैं अभी आप देखेंगे यह कुंबा बाग रिजॉर्ट का शांदर नजा रहा है आप देखेंगे पीचे संचेट होते हुए और आप अगर देख पा रहे हैं या नहीं मुझे नहीं पता लेकिन पीछे की तरफ अगर आप देखेंगे मैं जूम करने की कुछिस करता हूं देखें यह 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 लो कलर की जो बिल्डिंग है यह है कुंबलकर फोर्ट जिसको देखने के लिए दुनिय इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या लगता है इस रिजॉर्ट में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए यह आपको डिशाइड करना है लेकिन मैं अपना फीडबेक जरूर देना चाहूंगा इस रिजॉर्ट में आपको जरूर आना चाहिए इसको कुछ कारण है प अगर आप वैदर को एंजोई करना चाते हैं चाते हैं एक आउटिंग चाते हैं तो इस रिजौट से बहतर कोई और रिजौट नहीं होगा मैं कुंबल गड़ की अलग रिजॉर्ट में रूख चुका हूं तो मैं जानता हूं इस रिजौट की वैल्यू बहुत सारे popular resorts on the way पढ़ते हैं हमको लेकिन यह resort on the road नहीं होकर off the road है off the road का मित मतलब क्या है कि यह resort सारे resorts आने के बाद आता है और सबसे last में आता है ऐसे एक-दो resorts और हैं जो कि उचाई परिष्थे थे और अलग से भी हैं वो इसी जैसे हैं लेकिन क्योंकि अभी हम इसका review कर रहे हैं तो मैं बोलना चाहूंगा कि मैं इसको फाइफ में से four star rated दूंगा hospitality wise location wise view wise peaceful और साफ सुत्रा clean होने की वज़े से यह पूरा पैसा वसूल resort है मेरी राय यह है कि अगर आप कंबल गड़ आने का प्लान होनाते हैं तो आप इसमें जरूर आवे हैं थैंक यू दोस्तों अगर आप का कुछ और व्यू है कुछ आप और बोलना चाहते हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं जान सकते हैं मैं कुछ करूंगा कि मैं आपकी कोई भी क्यारी इस रिजॉर्ट से लेटेड पूरी दरपा हूं थैंक यू बाबाए झालो आप थैंक सकते हैं